सोशल मीडिया पर इन दिनों एक बहस का मुद्दा बना हुआ है कि आखिर रसोड़े में कौन इस सवाल का हर कोई अपने अपने तरीके से जवाब दे रहा है अब तक बीजेपी प्रवक्ता संबित पात्रा और असम पुलिस बता चुकी है कि आखिर रसोड़े में कौन था और अब कवी कुमार विश्वास ने बहुत शांदार अंदाज में बता ही दिया कि रसोड़े में कौन था दरसल डेली सोग साथ निभाना साथिया के एक डालोग को म्यूजिक प्रोड्यूसर यश्राज मुखाते ने रैप में बदल दिया था जो इंटरनेट पर काफी वाइरल हो रहा तभी से ये सवाल चाया हुआ है कि रसोड़े में कौन था कवी कुमार विश्वास ने बुधवार को एक बहुत ही शांदार वीडियो ठ्मीट किया जिसमें एक चिडिया उनके घर में बड़े आराम से निडर होकर यहां वहाँ टेहल रही इस वीडियो को शेर करते हुए विश्वास ने लिखा कवी कुटीर की कुटिया में रोज सुभा पंचियों के लिए दाना निकाला जाता है आज थोड़ी देर क्या हो गई चेडिया कुल की ये ने ताइन रसोई घर का पूरा मुआयना कराई जैसे कह रही हो कि भाई हद हो गई सूरत चड़ाया दाना कब डालोगे यह हो सकता है कि ये भी यहीं देखने आई हो कि आज रसोड़े में कौन था इसी वीडियो को रीट्वीट करते हुए कुमार विश्वास ने लिखा रसोड़े में कौन था, ये थी, मैं था, कौन था प्रकृती प्रेमी कुमार विश्वास ने जितनी शांदार वीडियो शेयर की उतने ही मज़ेदार अंदाज में ये भी बताया कि रसोडे में कौन था ये तो रहा कुमार विश्वास का जवाब अब बात करते हैं असम पुलिस की नरसल बीजेपी राज ने असम में अंटी ड्रग ओपरेशन चला जा रहा इसी ओपरेशन के दौरान असम की नागौन पुलिस ने भारी मात्रा में ड्रग्स से भरे दवा के बोतल वरा मत किया फ़नी स्टाइल में इसकी जानकारी देते हुए असम की नागौन पुलिस ने ट्वीट किया रसोडे में कौन था? रसोडे में दो ड्रग्स पेडलर थे कार्टन में से लिवसाफ और विटमिन्स निकाल दिये और कोडिक्स और ड्रग्स छुपा दिये इतने में टीम नागाव आई और दोनों को उठा लिया यानि रसोडे से दोनों गिरफतार कर लिये गए ये तो रहा असम पुलिस का जवाब अभी कुछी दिन पहले बीजेपी प्रवक्ता संबित पात्रा ने भी एक टीवी डिबेट में बताया था इस वीडियो में कॉंग्रस कारे समिती की बैठर को लेकर हो रही बहस के दोरान संबित पात्रा ने कॉंग्रस को निशाने पर लेते हुए कहा था कॉंग्रस में रसोडे में कौन है का खेल चल रहा सास बहु से पूछ रही होती है साडी पर जूस गिरने के बाद मैं नहाने गई तब तुम चने कुकर पर चढ़ा कर मेरे पास आई उस समय रसोडे में कौन था जवाब में छोटी बहु कहती है कि राशी बेन थी इसके बाद सास ने कहा सारे चने निकाल दिये और कुकर गैस पर चढ़ा दिया संबित पात्रा ने इस बात को कॉंग्रस से जोड़ते हुए कहा था कि राखुल गांधी ही राशी बेन कवी कुमार विश्वास, असम पुलिस और संबित पात्रा तीनों ने बताया कि रसोडे यानी रसोई में कौन था अब आप बताईए इन तीनों जवाब में आपको सबसे ज़ादा मज़िदार जवाब कौन सा लगा हमें कमेंट कर अपनी राश जरूर बताए